नमस्ते एवरीवन, आज की रेसिपी बहुत ख़ास है। आज मैं बनाने जा रही हूँ Karnataka स्पेशल Bisi Bele Bath और इसी वीडियो में मैं बताऊंगी इसमें ख़ास इस्तेमाल होने वाला मसाला, जिसे आप महीनों बना करके भी रखोगे ना तो वो ख़राब नहीं होगा। देखने में ये आपको तहरी या खिचड़ी जैसा लगेगा, लेकिन यकीन मानिए Karnataka का ये स्पेशल रेसिपी इतना सोल से जुड़ा हुआ है कि एक बार बनाने के बाद मैंने इसको सैकड़ों बार बनाया और एट लास्ट सोचा कि ये रेसिपी भी आप तक पहुंचाई जाए। इसके लिए ना मैंने आधा कटोरी चावल लिया है और वन फोर्थ कप दाल ली है अरहर की। अच्छे से वॉश कर लीजिएगा और डेढ़ ग्लास इसमें पानी डाल करके हल्दी, नमक और थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करेंगे। लिड को बंद करके दो सीटी आने देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। Bisi Bele Bath के लिए एक स्पेशल मसाला तैयार किया जाता है। Karnataka के हर घर में आपको ये मसाला मिलेगा। इसके लिए मैंने दो टेबलस्पून धनिया साबुत, जीरा एक चम्मच, काली मिर्च एक चम्मच, उड़द दाल एक चम्मच, मेथी दाना वन फोर टी स्पून, चना दाल एक टेबल स्पून, लौंग दो से तीन, दालचीनी दो तीन टुकड़ा और वो भी थोड़ा छोटे छोटे ही लीजिएगा। एक से दो तेज पत्ता, खड़ी लाल मिर्च टेस्ट अकॉर्डिंग मैं यहाँ दो से तीन इस्तेमाल कर रही हूँ। करी पत्ता डालिएगा, थोड़ा सा हींग डालिएगा और सबसे ज़रूरी चीज़ दो से तीन टेबल स्पून सूखा नारियल। इन सारी चीज़ों को धीमी आंच पे पाँच सात मिनट भून करके हल्दी के साथ डाल करके इसको ब्लेंड कर लीजिएगा। जब बहुत गर्म मसाले हों तो आप इन्हें नहीं पीसना क्योंकि इसका एरोमा बाद में चल के कम हो जाएगा। जब ये हल्का गर्म होना तब आप इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेना। Look at this, Bisi Bele Bath का ये मसाला बनके रेडी हो गया। मैं तो एक जार में इसको भर के रखती हूँ। ध्यान रखें जिस भी जार में आप ये मसाला रखें उसमें मॉइस्चर ना हो। इसे ना मैं इडली बनाने के बाद एज अ पोड़ी मसाला भी इस्तेमाल करती हूँ और डोसे के ऊपर भी मैं डालती हूँ। ये बड़ा ही टेस्टी खाने में लगता है। मसाला रेडी हो गया। अब मैं ढेर सारी सब्जियाँ काट रही हूँ। Karnataka का ये रेसिपी Bisi Bele Bath बहुत ही हेल्दी होता है। अगर आप डाइट पे हैं या योगा कर रहे हैं और चाहते हैं कि वज़न कम होना तो उसमें भी आप ये रेसिपी बना के खाओगे ना तो आपको मज़ा आ जाने वाला है। स्वाद के साथ साथ आपका वज़न भी कम होगा। पारंपरिक तरीके से तेल में मूंगफली या काजू को थोड़ा सा फ्राई करके निकाला जाता है। फिर उसी ऑयल में खड़ी लाल मिर्च और प्याज को हल्का सा भुना जाता है। प्याज को भूनते वक्त आप करी पत्ता भी ऐड कर दें। यहाँ पे मैं ये भी बताना चाहूँगी, आप प्याज को ज़्यादा ना भुनें। फिर टमाटर, गाजर, आलू, शिमला मिर्च, बीन्स, गोभी, जो भी सब्जियाँ हों उन सबको नमक डाल करके थोड़ा सा पका लीजिए। थोड़ा क्यों, मतलब अच्छे से पका लीजिए। उसके बाद जो हमने मसाला रेडी किया है ना Bisi Bele Bath वाला, मैं यहाँ उसको दो टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ और जो ये अभी हमने खिचड़ी बनाई है इसको ऐड कर देंगे।
यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना है, अगर आपको यहाँ कंसिस्टेंसी बड़ी सूखी सी लगे तो गर्म पानी ऐड कीजिएगा। टू टेबल स्पून मैं यहाँ इमली का पल्प इस्तेमाल कर रही हूँ और सब मिक्स करने के बाद लास्ट में एक स्पेशल तड़का भी ऊपर से डालूँगी, जिसमें मैंने राई और कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी हींग के साथ इस्तेमाल किया है। वैसे अगर आप डाइट पे हैं तो ऊपर से जो तड़का लगाया है वो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ओरिजिनली ये ऐसे ही बनाया जाता है। लास्ट में धनिया और जो हमने काजू और पीनट्स फ्राई किए थे उसको डालेंगे। अगर आपको पीनट्स और काजू फ्राई करके यूज़ नहीं करना है तो आप इसे ड्राई रोस्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं। लुक एट दिस, ये तो बिल्कुल बन गया, लेकिन इसके साथ सर्व होता है चावल का पापड़। मैंने अभी गर्मियों में ही चावल के पापड़ की रेसिपी आप लोगों को बताई थी, तो वो चावल के पापड़ भी मेरे पास रखे थे और कुछ बाज़ार के भी। मैंने वो फ्राइम्स भी फ्राई किया क्योंकि इसके साथ वहाँ पे सर्व होता है। लुक एट दिस, बिल्कुल तहरी के टेक्सचर का लग रहा है, लेकिन खाने के बाद ना आप मुझे याद करोगे, मुझे बहुत दुआएं दोगे। इसका बिल्कुल अलग फ्लेवर होता है। और इस सर्दियों में तो तहरी खिचड़ी बनाओगे ही ना, एक बार एक बार मेरे कहने से इस तरीके से मसाला बना के ट्राई करना। आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा, ताकि अगले वीडियो में आपका धन्यवाद कर पाऊँ, क्योंकि आपके जो कमेंट्स होते हैं मेरा बहुत प्रोत्साहन करते हैं। कभी नहीं भी मन करता है ना काम करने का, लेकिन आपके कमेंट्स मुझ में ऊर्जा भर देते हैं। तो लीजिए, Karnataka का बेहद पॉपुलर पारंपरिक रेसिपी Bisi Bele Bath की मैंने कोशिश की है आपको सही तरीके से बताने की। इतना अच्छा अपने देश का पारंपरिक खान पान है, क्यों ना इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए। खाने का एक खास तरीका है, पापड़ को इस तरीके से तोड़ते हैं, Bisi Bele Bath में मिक्स करते हैं और फिर दबा के वो खाते हैं। It's really yum. Channel पे नए हैं तो Nalini's Kitchen सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। It's really yum, enjoy, bye bye.